Alright, so what's up everyone, welcome back to another video of SAS Online. You're with me Ansh R. Hiran and this is the second video of this SPR series और आज हम बात करने वाले हैं P यानी POSITION SIZING की। So let's go. Alright, so P यानी POSITION SIZING ये एक ऐसा कॉन्सेप्ट है trading में जिसको आपने अगर कंसिडर नहीं किया, अगर मास्टर नहीं किया, तो चाहे छोटे-छोटे प्रॉफिट आप कितने ही बना लें, एक बड़ा लॉस आपकी सारी की सारी कमाई लेकर चला जाएगा। I am sure आप में से कुछ लोग इसमें रिलेट कर पा रहे होंगे। अब POSITION SIZING का सीधा सा मतलब है कि जो भी आप ट्रेड लेने वाले हैं वो कितना बड़ा होगा, मतलब उसकी साइज क्या होगी, आपकी पोजीशन की साइज क्या होगी, आप कितना कैपिटल उसके अंदर डिप्लॉय करेंगे, आप कितनी क्वांटिटी में उस पर्टिकुलर स्टॉक को बाय या सेल करेंगे। अब ये डिसाइड कैसे होती है? वेल, इसको डिसाइड करने के दो तरीके हैं। पहला है Risk Based Position Sizing. अब Stock Market में रिस्क का सीधा सा मतलब होता है लॉस, तो आप अपने लॉस के बेस पे अपनी पोजीशन साइज डिसाइड करते हैं। अब ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है, इसका एक सिंपल सा फॉर्मूला है, risk per trade upon risk per share. For example, मान लीजिए आप किसी भी ट्रेड के अंदर टू थाउजेंड रुपीज का रिस्क लेने के लिए रेडी हैं और जिस भी स्टॉक को आप बाय कर रहे हैं, मान लीजिए उसमें इनिशियल STOP LOSS टेन पॉइंट्स का आ रहा है, तो रिस्क पर ट्रेड हो गया टू थाउजेंड, रिस्क पर शेयर हो गया टेन रुपीज, two thousand divided by ten यानी कि टू हंड्रेड क्वांटिटीज आप उस स्टॉक की बाय कर सकते हैं। इससे होगा क्या, अगर मान लीजिए आपके फेवर में स्टॉक चला जाता है, that's great, आप पैसा बनाएंगे, लेकिन अगर आपके अगेंस्ट में जाता है वो स्टॉक, उसका प्राइस अगर नीचे गिरने लगता है, तो आप अपनी टू हंड्रेड क्वांटिटीज के ऊपर दस रुपए का लॉस लेंगे, यानी कि टोटल लॉस आपका टू थाउजेंड ही होगा। वहीं मान लीजिए अगर इनिशियल STOP LOSS आपका ट्वेंटी पॉइंट्स का आता है, तो उस केस में टू थाउजेंड डिवाइडेड बाय ट्वेंटी यानी कि हंड्रेड क्वांटिटीज ही आप बाय करेंगे। वहीं मान लीजिए अगर इनिशियल STOP LOSS सिर्फ पांच पॉइंट का आता है, तो उस केस में आप टू थाउजेंड डिवाइडेड बाय फाइव यानी फोर हंड्रेड क्वांटिटीज के साथ ट्रेड कर सकते हैं। और अगर वो फेवर में जाता है तो एक अच्छा रिस्क रिवॉर्ड आपके लिए बन सकता है। अगर अगेंस्ट में भी जाता है तो भी आप वो टू थाउजेंड रुपीज का रिस्क लेकर ही निकलेंगे, जो कि आपने डिसाइड किया होगा और जिसको हम एक तरह से मार्केट में हैप्पी लॉस भी कहते हैं। क्योंकि हम मार्केट में हमेशा कहते हैं कि प्रॉफिट भले ही मार्केट के हाथ में हो, लॉस हमेशा आपके हाथ में होना चाहिए और POSITION SIZING आपका लॉस आपके कंट्रोल में देती है। दूसरा तरीका पोजीशन साइज डिसाइड करने का है कॉन्फिडेंस बेस्ड POSITION SIZING, यानी कि किसी भी ट्रेड को लेते वक्त आपका उसके अंदर कितना कॉन्फिडेंस है। फॉर Example, आपके क्या सारे के सारे क्राइटेरिया उस ट्रेड के अंदर मैच हो रहे हैं या नहीं हो रहे, क्या उस सेक्टर का ट्रेंड आपके ट्रेड के फेवर में है या नहीं, क्या वॉल्यूम आपके फेवर में है या नहीं, ये सब चीजें आपके उस ट्रेड को लेकर कॉन्फिडेंस डिसाइड करती है। फॉर Example, आपकी कोई स्ट्रैटेजी है, उसमें से पांच में से चार क्राइटेरिया तो मीट हो रहे हैं, लेकिन पांचवा क्राइटेरिया सेटिस्फाई नहीं हो रहा, या आपने ब्रेकआउट के ऊपर ट्रेड लिया है, बाकी सब कुछ सही है लेकिन उस ब्रेकआउट की वॉल्यूम कम है। अब ये सारी चीजें आपका उस ट्रेड के अंदर थोड़ा कॉन्फिडेंस कम कर देती है। अगर कॉन्फिडेंस कम हो गया तो जहां पर हम टू हंड्रेड क्वांटिटीज जो हमारे Risk Based Position Sizing से डिसाइड हुई थी, उस टू हंड्रेड क्वांटिटी में पूरी तरह ट्रेड करने की बजाय हो सकता है मैं वन फिफ्टी क्वांटिटी या हंड्रेड क्वांटिटी से ही ट्रेड करूं।
वहीं दूसरी तरफ अगर मेरे सारे क्राइटेरिया मीट होते हैं, मार्केट का ट्रेंड, सेक्टर का trend, volume of the breakout, पूरी की पूरी स्ट्रैटेजी अगर परफेक्टली फिट बैठती है तो मेरा उस ट्रेड के अंदर कॉन्फिडेंस अच्छा होगा और मैं फुल क्वांटिटी, मतलब वो क्वांटिटी जो हमने रिस्क बेस्ड डिसाइड की थी, उस पूरी क्वांटिटी को मार्केट में ट्रेड कर सकता हूं। कॉन्फिडेंस और रिस्क के परफेक्ट कॉम्बिनेशन की वजह से आप अपना रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो जो है, अपनी सक्सेस रेट जो है वो बहुत अच्छी कर पाएंगे और लूजिंग ट्रेड्स का लॉस बहुत छोटा कर पाएंगे। And that is exactly what we want and that's how we decide our position sizing. I hope आपको ये अच्छा लग रहा है, आई होप आपको हर रोज कुछ नया सीखने मिल रहा है और अगर सीखने मिल रहा है तो please let me know in the comment section below, hit the like button, share this video with your friends. आगे आने वाले इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए subscribe this channel and stay tuned. I will see you in the next one. Till then keep learning and keep trading. Thank you so much.